आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जिसका साइज़ है थर्टी क्रॉस थर्टी सिक्स। ये पूरा प्लान आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर। इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है तीस बाई छत्तीस फीट में। चौड़ाई की बात करें तो इसका तीस फीट है और लंबाई की बात करें तो छत्तीस फीट है। यहाँ पर car parking का भी पूरा हिसाब रखा है मैंने, तो इसी मॉडल को आज डिस्कस करेंगे। बहुत ही खूबसूरत प्लान है, आप जैसा कि स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे। इसी मॉडल को आज हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करने वाले हैं। इसका ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर सभी डिजाइन किया है। हमारे एक सब्सक्राइबर काफ़ी दिनों से कमेंट कर रहे थे, सर थर्टी क्रॉस थर्टी सिक्स का प्लान चाहिए, उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है। और आपको बताना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको लेटेस्ट डिज़ाइन की वीडियो लगातार देता रहता हूँ, जैसा कि आप देख भी पाते होंगे। और हमारी एक पेड सर्विस है, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप वहाँ पर हमें कांटेक्ट करें। आपकी रिक्वायरमेंट आपके अकॉर्डिंग house plan किया जाता है, आप जो भी चाहते हैं। पेमेंट आपसे 50% एडवांस लिया जाता है, लेकिन पेमेंट तभी करें जब आपकी हमसे बात हो जाए। तो यही पूरा प्लान थर्टी क्रॉस थर्टी सिक्स का आज हम बात करेंगे। आप हमारी पेड सर्विस का अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी करें। तो सबसे पहले मैं इसको जूम करके आपको दिखा देता हूँ, जिसमें आपको बेहतरीन सा लुक देखने को मिले। तो जूम करने पर है, ये देखिए रेलिंग वगैरह आप देख पा रहे होगे जो चारों तरफ मैंने डिज़ाइन की है। ये रेलिंग, ये फिर इसका सबसे टॉप का रेलिंग ये देखिएगा। और ये पूरा देखिए डिजाइन थ्री साइड क्लोज्ड है। और ये देखिएगा car parking का स्पेस, ये आपका यहाँ से स्लोप है जिससे आप कार अपने ऊपर ले जाएंगे, और साथ साथ सीढ़ियाँ भी मैंने दी हैं जिससे आप अपना ऊपर आसानी से चढ़ सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है, जैसा कि आप देख पा रहे होगे। ये देखिएगा इसका ग्राउंड फ्लोर, मैं जूम कर देता हूँ। तो सबसे पहले फ्रंट में रोड है, यहाँ से स्लोप है जिससे आप अपनी कार पार्क करेंगे। ये सीढ़ियाँ दी हैं, यहाँ से आप जाएंगे क्योंकि आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है। इसके बाद ये दोस्तों मैंने स्टाइलिश स्टाइल बनाने के लिए थोड़ा डिजाइनिंग कर दिया है, ये जो आप अपना कार देख पा रहे होंगे। इसका जैसे यहाँ पर आपको फ्रंट में भी एक विंडो है, यहाँ भी विंडो है। और मेन डोर है, अगर हम बात करें तो ये इसका मेन डोर है, ये एक विंडो है। जैसे आप मेन डोर से एंट्री करते हैं, देखिएगा आप अगर ऐसा देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस छूटा है बरामदा टाइप का। और जैसे मेन डोर से आप एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आप पहुँच जाते हैं इस हॉल में। इस हॉल के लिए मैंने ये विंडो भी दिया था और इस हॉल में पहुँच जाते हैं। अब इसके बात करें, पहले मैं इसका आगे डिस्कस कर लेता हूँ। ये दोस्तों फ्रंट में दोस्तों मैंने किचन दिया था, जो आप यहाँ से देख पा रहे हो ये किचन एरिया है। ये आपका गेस्ट रूम है जिसमें विंडो मैंने दिया है और दोनों के गेट अंदर से हैं। देखिए दोनों के गेट अंदर से हैं, चाहे वो गेस्ट रूम का हो चाहे वो किचन का एरिया। ये किचन का एरिया था, ये गेस्ट रूम का एरिया था, दोनों के इसके जस्ट बगल में ये देखिए यहाँ पर स्टेयर्स दी है, तीन दो साइड से मोड़ा हुआ है क्योंकि जगह कम है इसलिए यहाँ पर दो साइड से आपको मोड़ना पड़ा। अगर आपको स्टेयर्स यहाँ नहीं बनानी है तो आप अपना स्टेयर्स यहाँ भी बना सकते हैं।
इसके बाद के बाद की बात करें तो पीछे दो बेडरूम आपको मिल जाते हैं, एक बड़ा सा हॉल टाइप का, ये देखिए बेडरूम, ये आपका बड़ा सा हॉल है आँगन सा, और एक ये बेडरूम। सबसे पीछे मैंने ये कुछ स्पेस छोड़ा है दो से ढाई फीट का, जिसमें आप अपना जाल रखवा लेंगे छत से। तो यहाँ पर बहुत ही प्रॉपर तरह से वेंटिलेशन होगा, इस रूम में भी, इस रूम में भी रोशनी आती रहेगी। और ये आपका बाथरूम का एरिया है जिसका मैंने डोर दिया, और ये साइड में आपका लेटरिन है, सेपरेट बना दिया है मैंने दोनों को अलग अलग। ये बाथरूम है, ये लेटरिन है। तो ये आपको यहाँ पर तीन बेडरूम मिल जाते हैं, latrine bathroom separate, stairs, car parking, kitchen, और आपका ये वेंटिलेशन के लिए यहाँ भी एरिया दिया है मैंने। अगर आप जाल रखवाना चाहते हैं तो बीच में भी जाल रखवा सकते हैं। तो ये पूरा ग्राउंड फ्लोर का डिज़ाइन था जो मैंने आपको डिस्कस किया। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है, ये देखिएगा आप, ये वाला रूम बिल्कुल सेम टू सेम वही डिजाइनिंग, सिर्फ ये चारों तरफ रेलिंग लगा दिया मैंने, जो आप car parking और किचन का एरिया था उसे हटाकर यहाँ पर रेलिंग चारों तरफ लगा दिया, जैसे बड़ा सा आपका ये स्पेस मिल जाए। और अगर हम बात करें और डिज़ाइन पूरी सेम है, वही आपका गेस्ट रूम मिल जाएगा, वही आपका बेडरूम पीछे दोनों मिल जाएंगे, वही लेटरिन बाथरूम और आपका स्पेस, और ये आपकी वही स्टेयर्स। अब हम ये देखिएगा पूरा, यहाँ पर मैंने विंडो इस साइड भी दे दिया इस रूम में, क्योंकि पहले किचन था तो वो हटा दिया, तो आप यहाँ पर मैंने यहाँ पर विंडो दे दिया है। तो ये पूरा फर्स्ट फ्लोर का प्लान आपने समझ लिया होगा, ये देखिएगा। अगर हम लास्ट फ्लोर की बात करें तो लास्ट फ्लोर पर मैंने कुछ भी डिजाइन नहीं किया, चारों तरफ रेलिंग बना दी है तीन से साढ़े तीन फीट की, और ये स्टाइल थोड़ा रेलिंग को स्टाइलिश बना दिया है, जिसमें आप देखिएगा, इसीलिए इस मकान का लुक थोड़ा डिफरेंट हो जाता है और बेहतरीन लगने लगता है। तो यही पूरा प्लान था थर्टी क्रॉस थर्टी सिक्स का। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को डिजाइन किया। आपको ये मॉडल जैसा भी लगा हो हमें कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आपको हमारे मॉडल पसंद आते हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक किया करें और शेयर किया करें, व्हाट्सअप फेसबुक कहीं पर भी। या आप हमारी पेड सर्विस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप वहाँ पर कांटेक्ट करें। उसमें दोस्तों पेड यूज़र ही कांटेक्ट करें, क्योंकि मैं वहाँ पर पेड सर्विस देता हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें और small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लें। Thanks for watching.